हाय फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। के के किचन में आपका स्वागत है। आज हम चिक भैंस के चिक से पेउशी बनाने जा रहे हैं। इसको खरवस भी बोलते हैं। तो ये मेरा हाफ, पहले तो मैं बताना चाहती हूँ कि ये चिक किसे कहते हैं। ये भैंस का जब बच्चा या गाय का बच्चा होता है तो पहला दूध को चिक कहते हैं। ये मेरा हाफ लीटर चिक है। ये हाफ कटोरी गुड़ है। ये इलायची पाउडर है, हाफ टी स्पून लेना है अपने को। और ये मेरा जायफल है, तो इसको जायफल को मैं एक चुटकी डालूँगी उसके अंदर। ये केसर है, केसर ऑप्शनल है। ये फुल फैट मिल्क है। मिल्क डालने से खरवस एकदम सॉफ्ट बनता है। तो ये मेरा हाफ लीटर चिक है। इसके अंदर डालूँगी हाफ कप मिल्क। अब हाफ कटोरी गुड़ जाएगा इसके अंदर। अब इसके अंदर जाएंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। अब इसके अंदर जाएगा ये जायफल पाउडर, एक चुटकी जायफल पाउडर लगेगा अपने को। अब इसको पूरी तरह से हम मेल्ट कर लेंगे, अच्छे से इसको मेल्ट कर लेंगे। देखिए इस तरह से तो टोटली कलर चेंज हो चुका है। ये मेरा केक का बर्तन है, हम इसके अंदर इस चिक को डाल देंगे। अब इसकी जगह कोई भी बर्तन ले सकते हैं। और ये केसर है, केसर से कैसा कलर इसका अच्छा आता है, तो ये ऑप्शनल है। अब इसको हम स्टीम करके लेंगे। ये मैंने टोप में एक गिलास पानी डाली, डाल चुकी हूँ और पानी को मैंने एक बॉयल निकाली हूँ। अब इसके अंदर मैंने स्टैंड डाल के अब हम डालेंगे मिक्सचर, बहुत अच्छे तरीके से, बहुत केयरफुली। अब इसके अंदर मैं एक प्लेट डालूँगी ताकि ये नीचे का पानी उसके अंदर न जा सके। अब इसके अंदर लीड लगाएंगे हम और इसको दो तीन मिनट तक फास्ट पे रखेंगे और फिर पंद्रह से बीस मिनट हम मीडियम आंच पे पकाएंगे।
अब हम इसके अंदर देख सकते हैं, अब हम इसके अंदर स्पून डालकर चेक करेंगे कि ये पका कि नहीं। आप देख सकते हैं कि हमारा स्पून क्लीन है तो इसका मतलब हम ये पक चुका है। हम इसको अब 10 मिनट तक हम रूम टेम्परेचर पे रखेंगे और इस तरह से कट करेंगे। जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसको इस तरह से कट करेंगे। देख सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारा खरवस कितना सॉफ्ट बन चुका है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपका हर एक लाइक मुझे और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है। तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।